धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. यूं तो आप देख रहे हैं जब से संसद शुरू हुई है, यानी कि मानसून सत्र शुरू हुआ है 19 जुलाई से, तब से हंगामा संसद के दोनों सदनों में, सड़क पर, मीडिया में सब जगह दिखाई दे रहा है। नए नए तरीके क्रिएट किए जा रहे हैं। कभी राहुल गांधी ट्रैक्टर लेके पहुंच जाते हैं, कभी विपक्ष के सांसद साइकिल चला के संसद तक पहुंचते हैं। इसके अलावा संसद के बाहर बैठ के प्रदर्शन किया जा रहा है। कोई गेहूं की बाली दे रहा है, आप जान ही रहे हैं शिरोमणि अकाली दल के नेता जो हैं वो गेहूं की बाली दे दे के प्रदर्शन कर रहे हैं। लेकिन इस पूरे सीन के बीच कुछ दिलचस्प तस्वीरें हैं जो मैं आपके लिए निकाल के लाया हूँ, जिन्हें देखने के बाद आप कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को या खुद प्रधानमंत्री को सबसे ज़्यादा दिक्कत अगर संसद के दोनों सदनों में कोई दे रहा है तो वो है टीएमसी के सांसद। जी हाँ, टीएमसी यानी कि तृणमूल कांग्रेस, ममता बनर्जी की पार्टी। और क्या ये महज इत्तेफाक है या वाकई में ये उस हार की खींच है जो भारतीय जनता पार्टी को बंगाल में झेलनी पड़ी, सामना करना पड़ा, जीत हासिल नहीं हो पाई, सत्ता हासिल नहीं हो पाई, उसकी वजह से ये स्थिति उभर रही है? ये सब आप तय कीजिएगा। मैं कुछ तस्वीरें आपके सामने रखने जा रहा हूं, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे derek o Brien की। तो derek o Brien की बात शुरू करते हैं और सबसे पहली तस्वीर से आपको रूबरू कराते हैं। लेकिन मुझे लगता है उससे पहले आपको ये जानना लेना चाहिए, derek o Brien टीएमसी के वरिष्ठ नेताओं में शुमार किए जाते हैं, rajya sabha के सांसद हैं, अपनी बेबाकी के लिए जाने पहचाने जाते हैं। वो एक कमेंट करते हैं। मैं आपके सामने दो दिन पहले बंगाल का बुलेटिन जब शाम को रखता हूं तो उसमें ये बता चुका हूं कि derek o Brien ने एक बाकायदा ट्वीट किया और ट्वीट करके कहा कि कानून बना रहे हैं या पापड़ी चाट। इस तरीके का ट्वीट उन्होंने करते हुए नरेंद्र मोदी सरकार पर जबरदस्त हमला बोला और उन्होंने कहा कि पिछले दस दिनों के दौरान मोदी और शाह की सरकार बारह बिल पार्लियामेंट से पास करवा चुकी है, कर चुकी है। एक बिल को सात मिनट का भी वक्त नहीं दिया जा रहा है। बिना चर्चा के बिल ऐसे पास किए जा रहे हैं कि मानो पापड़ी चाट बनाई जा रही हो। उनके इस ट्वीट के बाद जो है एक तरीके का हंगामा खड़ा हो गया। भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो तो तमाम रिएक्शन देने ही लगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस पूरे मामले को लेकर मंगलवार को एक रिएक्शन दिया। उन्होंने कहा कि derek o Brien जैसे लोग जिस तरीके का बयान दे रहे हैं उससे वो लोकतंत्र का, संविधान का ही अपमान नहीं कर रहे हैं, जनता का भी अपमान कर रहे हैं। और उन्होंने ये बयान दिया जो बीजेपी की संसदीय दल की मीटिंग की थी जिसमें संसद नहीं चल पा रही है उसको लेकर उन्हें विचार कर रहा था। अपने आचरण से यह लोग विधायिका का, संविधान का अपमान कर रहे हैं। बीजेपी संसदीय दल की बैठक को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सीधे तौर पर यह बड़ा हमला derek o Brien पर बोला था।
साथ ही कहा था कि ये जनता का भी अपमान है। लेकिन क्या इसके बाद तस्वीर बदल गई? भाई देश के प्रधानमंत्री सीधे किसी सांसद की भूमिका पर सवाल उठा दें, उसके किसी कमेंट को लेकर टिक्का टिप्पणी करें, तो क्या उस सांसद ने माफ़ी मांगी, पछतावा किया या कुछ और वो करने लगा? तो तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं, देख लीजिए, काफ़ी दिलचस्प है। प्रधानमंत्री के ऐतराज करने के बाद derek o Brien ने जो टीएमसी का ऑफिस है दिल्ली के अंदर, वहां पे पापड़ी चाट पार्टी का आयोजन कर दिया। लो जी, आप तो बात कर रहे हैं हमारे कमेंट करने पे, उसी में पापड़ी चाट लिखने पे कमेंट कर रहे हैं, हम तो पापड़ी चाट की पार्टी कर रहे हैं। तो उन्होंने बाकायदा पापड़ी चाट की पार्टी की और इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि क्या अगर मैं पापड़ी चाट की जगह ढोकला इस्तेमाल कर लेता, आप जानते हैं ना गुजराती व्यंजन है ढोकला, अगर मैं ढोकला इस्तेमाल कर लेता, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात से ही आते हैं, तो उन्होंने कहा अगर मैं ढोकला इस्तेमाल कर लेता क्या प्रधानमंत्री को ये अच्छा लगता? इस तरीके से कानून पास किए जा रहे हैं। मैंने एक उपमा का प्रयोग किया कि chat papdi जैसे बनाई जाती है वैसे ही आजकल कानून पास किए जा रहे हैं, तो इस पर उन्हें गंभीरता से सोचना चाहिए था। मैं इस मुद्दे को लोगों की नज़रों में लाना चाहता था, लेकिन उन्होंने इस पर कटाक्ष किया। तो इसके जवाब में इन्होंने पापड़ी चाट पार्टी रख दी और कहा कि अगर मैं पापड़ी चाट की जगह ढोकला बोल देता तो क्या उन्हें ज़्यादा अच्छा लगता। इसके बाद अगले दिन यानी कि आज फिर से एक बार derek o Brien ने हमला बोला है अमित शाह पर। कैसे उन्होंने हमला बोला है? इंडिया टुडे, आप जानते हैं इंग्लिश का न्यूज़ चैनल है, राजदीप सरदेसाई वहाँ पे कंसल्टिंग एडिटर हैं, उनसे बातचीत करते हुए, उनको इंटरव्यू देते हुए जब इन इन्होंने कहा कि मैं आपको गारंटी करता हूं कि बुधवार को अमित शाह संसद में नहीं आएंगे, ना ही वो दिल्ली में नौ साल की दलित बच्ची के साथ हुई दरिंदगी के मामले की, जिसको रेप के बाद बताया जा रहा है, जला के मार दिया गया और उसमें एक साधु एक पुजारी समेत चार लोग गिरफ्तार हुए हैं, पूरा एक हंगामा मचा हुआ, उस पर कोई बयान नहीं देंगे, अगर वो उस पर बयान देंगे तो मैं अपना सिर मुंडवा लूंगा। ये बड़ा ऐलान उन्होंने किया। तो ये बड़ा ऐलान करके दोनों ही चीज़ों में फंसा दिया उन्होंने। अगर अमित शाह आके आज बयान दे देते तो भी ये होता कि derek o Brien के दबाव में आके बयान दे रहे हैं, और अगर बयान नहीं दे रहे हैं तो भी derek o Brien चर्चा में खुद ही बने हुए हैं, और अगर आप बयान दे देते तो सिर मुंडवा लेते, तो भी चर्चा में derek o Brien ही रहते। तो कुल मिला के ये है कि इन्होंने एक के बाद एक लगातार हमला बोल के मोदी सरकार पर या नरेंद्र मोदी पर सीधे कहें और अमित शाह पर एक तरीके का दबाव बना दिया है टीएमसी के सांसदों। यकीन नहीं आ रहा, कुछ और सांसदों का हाल आपके सामने रख देता हूँ। ये समझ लीजिए खबर का दूसरा हिस्सा है। पहले हिस्से में हमने तमाम चीज़ें आपके सामने समेट के रखी है और दूसरे हिस्से में अब कुछ चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। derek o Brien ही नहीं, महुआ मोइत्रा और इसके अलावा शांतनु सेन भी भारतीय जनता पार्टी के निशाने पे हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं महुआ मोइत्रा का। आपको पता होना चाहिए शशि थरूर की अध्यक्षता वाली IT समिति की मीटिंग होनी थी।
लेकिन वो मीटिंग नहीं हो पाई। बावजूद उसके मीटिंग ना होने के बाद भी बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे ने कहा कि महुआ मोइत्रा ने मुझे बिहारी गुंडा कहा। इस तरीके की भाषा का उन्होंने खुद प्रयोग किया अपने बारे में। हालांकि महुआ मोइत्रा ने सफाई देते हुए कहा कि जब मीटिंग ही नहीं हुई, वहाँ पे जो अटेंडेंस शीट है उसको देख लीजिए, क्या ये वहाँ पहुँचे थे, कोई किसी का कोई सिग्नेचर, जब मीटिंग ही नहीं हुई तो ये किस तरीके का आरोप लगा रहे हैं, मैं इनसे मिले भी नहीं हूँ। इस तरीके से उन्होंने सफाई देने की कोशिश की, लेकिन फिर भी वो अपने बयानों पर अड़े रहे और भोंपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार उनके इंटरव्यू कर करके तमाम चीज़ों को दिखाते रहे। यही नहीं, भाजपा के और बिहार से जुड़े हुए नेताओं को या बिहार के और नेताओं को, चाहे वो आरजेडी से तेजस्वी यादव या तमाम लोगों, उनसे भी पूछा गया कि महुआ मोइत्रा ने जिस तरीके से बिहारी गुंडे का शब्द का प्रयोग किया है, क्या वो सही है, उनसे भी रिएक्शन लिया गया। इसके अलावा अब ये देखिए, 22 जुलाई की खबर है, 19 जुलाई को संसद शुरू हुई, संसद शुरू हुई थी। शांतनु सेन, बताया जा रहा है कि इन्होंने मंत्री से पेपर छीन लिया और उसके बाद स्पीकर की तरफ पेपर को फाड़ के उछाल दिया। उसके बाद इनके खिलाफ एक्शन लिया गया और इनको पूरे सत्र के लिए, जो मानसून सत्र चल रहा है, यानी कि पूरे सेशन के लिए इनको संसद से बाहर कर दिया गया। इसके बाद भी ज़बरदस्त हंगामा देखने को मिला था कि इनको वापस लाया जाए। लेकिन ये तस्वीर दिखाती है कि सारा विपक्ष एक तरफ और टीएमसी एक तरफ, इसके दो मायने और निकलते हैं। क्या ये भारतीय जनता पार्टी और टीएमसी के बीच बंगाल चुनाव को लेकर हुई तनातनी का असर है, या ये सब करवा के ममता बनर्जी अपने आप की एक इमेज बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर। वो दिखा और बता रही हैं कि ठीक है, उनकी पार्टी के सांसद भले ही बाईस हों, बाईस है ना उनके लोकसभा के अंदर, rajya sabha में मेरे पास जानकारी नहीं कितने हैं, तो भले ही उनके सांसद कम हों और पार्टियों के किसी के सांसद ज़्यादा हो सकते हैं, हालांकि कांग्रेस के बाद उनके सांसद सबसे ज़्यादा हैं, लेकिन फिर भी उनके सांसदों में इतना दम है कि वो सीधे तौर पर सवाल उठा सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं और वो सवाल उठाने से पीछे नहीं हट रहे हैं। अगर उनकी संख्या और बढ़ेगी, यानी कि आने वाले 2024 के चुनाव में और बढ़ेगी और उन्हें मौका दिया जाएगा, तो वो देश हित में काम करने के लिए तैयार हैं। ये सोचे समझे तरीके से भी किया और करवाया जा सकता है। और हो सकता है बीजेपी इस जाल में फंस रही हो, वो ना समझ पा रही हो कि ऐसा करने से टीएमसी के ही सांसदों का प्रचार और प्रसार हो रहा है और ममता को इसका फ़ायदा पहुंच रहा है। या हो सकता है इनकी भी रणनीति हो कि इस पे हमला करो, इन्हें दिखाओ कि कितना हंगामा करने वाले लोग हैं, अगर ये लोग सत्ता में आके बैठ गए तो किस तरीके का बवाल मचाएंगे, जैसा बंगाल में हो रहा है वैसे पूरे देश में करवा देंगे। इनकी भी रणनीति का हिस्सा हो सकता है। बहुत सारे पहलू निकलते हैं, किसी भी एक खबर में तमाम पहलुओं को नहीं समझा जा सकता है। बने रहेगा धाकड़ खबर के साथ, जैसे जैसे चीज़ें आती रहेंगी वैसे वैसे आप तक पहुंचाते रहेंगे। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।